हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग 50 में से 18 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी जीके जीएस की तैयारी अच्छी है। और भी वीडियोस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। हर सब्जेक्ट की आपको जो है क्लासेस मिल जाएंगी, अलग अलग प्ले लिस्ट भी आपको मैं बना दिया हूँ, ठीक है। और इन क्लासेस की फ्री में पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। डेली सुबह नौ बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास होती है, डेढ़ बजे हिंदी की क्लास होती है, शाम साढ़े छः बजे सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लास होती है। और यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये हमारा कंप्लीट सिलेबस नोट्स है B.Ed entrance exam का। इस नोट्स में Hindi, GK, reasoning, subject ability के पाँच हज़ार से ज़्यादा टॉपिक वाइज सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। टेन ईयर के प्रीवियस पेपर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। सभी वर्गों के लिए crash course है मात्र इसका जो प्राइस रखा गया है एक सौ उनचास रुपये रखा गया है। लगभग 500 पेज की ये निचोड़ नोट्स है। सरकारी सीट लेने में बहुत ही हेल्प करेगा ये हमारा क्रैश कोर्स। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग परचेज कर सकते हैं। और अगर आप लोग इस वीडियो को नहीं देखें तो आप लोग जाके देख सकते हैं, कल ये वीडियो आई है। फॉर्म 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। सरकारी सीट कैसे लें और 2023 में क्या करें, बीएड या डीएलएड, बहुत सारे लोगों में लोगों में डाउट है, तो इस वीडियो को जाके जरूर देखिए। कल वीडियो अपलोड हुई है दोपहर में। आज की क्लास का सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। रक्त समूह ओ वाला एक व्यक्ति किस रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है? बताएं सब लोग। रक्त समूह ओ वाला एक व्यक्ति किस रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है? तो देखिए, जिसका ब्लड ग्रुप ओ है तो वो केवल ओ ग्रुप से ही ले सकता है और ये दे सकता है सभी को, ठीक है, यानी कि सर्वदाता होता है। ओ ब्लड ग्रुप जिसका है वो सभी को दे सकता है, यानी कि ए को दे सकता है, ए बी को दे सकता है, सभी को दे सकता है, ठीक है। और ले किससे सकता है? केवल ओ से ले सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। और ए बी, ए बी जो है ये सर्व सर्वग्राही होता है, ठीक है, यानी कि ये सभी से ले सकता है, ठीक है, सभी ग्रुप से ले सकता है। ब्लड का पीएच मान याद रखना है 7.4, ठीक है। चलिए, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? बताएं सब लोग। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? दो, बारह, छः, चौदह। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। कुछ भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? तो बारह सदस्य मनोनीत हो सकते हैं। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, प्रजातियों की उत्पत्ति की रचना है किसकी? बताएं सब लोग। ये जो है रचना है किसकी? बताएं सब लोग।
तो यह रचना चार्ल्स डार्विन की है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, प्रो अमर्त्य सेन ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विश्वव्यापी प्रसिद्धि अर्जित की थी? बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। प्रो अमर्त्य सेन ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विश्वव्यापी प्रसिद्धि जो है अर्जित की थी? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में या जैव रसायन या भूविज्ञान या ताराभौतिकी? बताएं सब लोग। और 50 में से आपके जितने भी प्रश्न सही हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर बताइएगा ताकि मैं जान सकूं अभी आप लोग की कितनी तैयारी है। 20 प्लस जा रहा है तो आपकी तैयारी बेस्ट है। तो प्रो अमर्त्य सेन ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विश्वव्यापी प्रसिद्धि अर्जित की थी? ये किए थे अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, किसी भारतीय राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली प्रथम महिला थी कौन? बहुत ही नॉर्मल प्रश्न है, वो है सुचेता कृपलानी। राज्य कौन सा था? उत्तर प्रदेश था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, ईवीएम का आशय है, इसका फुल फॉर्म बताएं। ईवीएम का, ईवीएम का फुल फॉर्म बताएं सभी लोग। सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुड मॉर्निंग सभी लोगों को, वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग, लाइक नहीं करते हो आप लोग तो लाइक कर दिया करो सभी लोग, और इस वीडियो को शेयर भी कर दिया करो ताकि और सारे लोग हमारी क्लास से ज्वाइन हो सकें, उनको भी हेल्प मिल सके सरकारी सीट लेने में। तो ईवीएम का जो आशय होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, सीधे छपने वाला प्रश्न है आपके एग्जाम में। गीत गोविंद की रचना किसने की थी? बताएं, गीत गोविंद की रचना किसने की? नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो गीत गोविंद की रचना की गई थी जयदेव के द्वारा। किसके द्वारा? जयदेव के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसमें आप लोग बताइए, बेमेल पहचानना है आपको। यहाँ पे नोबेल पुरस्कार हो गया, मैग्सेसे पुरस्कार हो गया, कॉमनवेल्थ राइटर्स पुरस्कार हो गया, ज्ञानपीठ पुरस्कार हो गया। तो इसमें आपको बेमेल पहचानना है। तो इसमें आपका बेमेल जो है वो है ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अस्थियाँ जो हैं किसमें वातिल होती हैं? बताएं सब लोग, अस्थियाँ किसमें वातिल होती हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, अस्थियाँ किसमें वातिल होती हैं? मछलियों में या सरीसृपों में या उभयचरों में या पक्षियों में? नाइन का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे सब लोग। अस्थियाँ जो हैं किसमें वातिल होती हैं? तो ये वातिल होती हैं पक्षियों में, ठीक है। नाइन का जितने भी लोग डी जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम है क्या? नाभिकीय विखंडन या रेडियो सक्रियता या नाभिकीय संलयन या आयनन? बताएं, सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम है क्या? टेन का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी लोग, और चैनल को जितने भी लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लो, और साथ ही बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो डेली क्लासेस चलती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे और जो भी बीएड एंट्रेंस एग्जाम की अपडेट आए वो अपडेट आपको मिल सके। तो सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की जो प्रक्रिया का नाम है वो है नाभिकीय संलयन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। टेन का सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ग्रहण जो है किस प्रकाशीय परिघटना के कारण लगते हैं? इलेवन का जवाब दें, ग्रहण किस प्रकाशीय घट परिघटना के कारण लगते हैं? परावर्तन या अपवर्तन या ऋजुरेखीय संचरण या विवर्तन। बताएं ग्रहण किस प्रकाशीय परिघटना के कारण लगते हैं? तो ये विवर्तन के कारण लगते हैं, ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ऑक्सीकरण पर ऊर्जा की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित में से कौन पैदा करता है? बताएं सब लोग, ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा? ऑक्सीकरण पर ऊर्जा की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित में से कौन पैदा करता है? प्रोटीन, ग्लूकोज या वसा या कोई एल्केन। ऑक्सीकरण पर ऊर्जा की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित में से कौन पैदा करता है? तो वो पैदा करता है वसा, ठीक है, ट्वेल्व का बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे, चलिए आगे चलते हैं। विद्युत लेपन के लिए समानतः प्रयोग की जाने वाली धातुएं हैं कौन सी? जवाब आना स्टार्ट हो गया है। विद्युत लेपन के लिए समानतः प्रयोग की जाने वाली धातुएं हैं कौन सी? बहुत अच्छे, सभी लोग जवाब दें, सभी लोग जवाब दें। विद्युत लेपन के लिए समानतः प्रयोग की जाने वाली धातुएं हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे बी जवाब दे रहे हैं, उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि क्रोमियम, कॉपर और निकल हो जाएंगी धातुएं, ठीक है, विद्युत लेपन के लिए जो प्रयोग की जाती हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्रोमियम, कॉपर और निकल, बी करेक्ट हो गया। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस ऑटोमोबाइल के रेचन से कैंसर हो सकता है? बताएं, फोर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में से किस ऑटोमोबाइल के रेचन से कैंसर हो सकता है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सीसा या कार्बन मोनोऑक्साइड या पॉलीक्लिनिक हाइड्रोकार्बन। फोर्टीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित में से किस ऑटोमोबाइल के रेचन से कैंसर हो सकता है? कार्बन मोनोऑक्साइड के रेचन से कैंसर हो सकता है, ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर जाएंगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सीधे एग्जाम में छपने वाला है, तो स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से एक बार बोल रहा हूँ। ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर जाएंगी? पराबैंगनी किरणें, ठीक है, पराबैंगनी किरणों को ओजोन परत रोकता है, ठीक है। तो 15 का सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक बार फिर से कर रहा हूँ, नोट जरूर कर लीजिएगा इस प्रश्न को, ठीक है। चलिए, कीबुल लामजाओ जो पार्क है, जो विश्व का एक अकेला तैरता हुआ पार्क है, ये कहाँ पर है, ये आपको बताना है। बताएं सब लोग कहाँ पर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, बताने का प्रयास करेंगे सब लोग। कीबुल लामजाओ पार्क जो है किस राज्य में है? ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ पार्क है। मेघालय में या मणिपुर में या मिजोरम में या असम में? बताएं सब लोग। जबरदस्त प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। तो ये है आपका मणिपुर में, ठीक है, ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आप लोगों से मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ये किस नदी पर है, आप लोग बताएं किस नदी पर है, बताएं सब लोग।
तो सभी लोग कमेंट करेंगे ये किस नदी पर है, ठीक है। चलिए इसका फुल फॉर्म बताएं तब तक आप लोग। एन आई ई ओ का जो है पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? 17 का जवाब दें। एन आई ई ओ का फुल फॉर्म क्या होगा? न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। 17 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य का एक नृत्य नाटक कुचिपुड़ी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुचिपुड़ी नृत्य जो है ये किस राज्य का है? उड़ीसा का या आंध्र प्रदेश का या केरल का या तमिलनाडु का? 18 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। कुचिपुड़ी जो नृत्य है ये किस राज्य का है? ये आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का लक्ष्य उपलब्ध कराना है क्या? राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का लक्ष्य उपलब्ध कराना है क्या? 19 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का लक्ष्य उपलब्ध कराना है क्या? तो इसमें से सभी है, यानी कि गरीबों के लिए बीमा, बहुत गरीब लोगों का वृद्धावन पेंशन एंड अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को वित्तीय सहायता। तो इसका जो है सभी लक्ष्य है, ठीक है। इस कार्यक्रम का उपयोग सभी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब किया गया था? बताएं सब लोग। शिमला समझौता कब किया गया था? 20 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ चौहत्तर या उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर। तो शिमला समझौता किया गया था भाई उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर वह क्या हो जाएगी? डूब जाएगी या ऊपर रहेगी या निमज्जित हो जाएगी या मरकरी में घुल जाएगी? 21 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में अगर डालते हैं तो वह क्या होगा? तो वह अंशतः मरकरी में जो है निमज्जित हो जाएगी। 21 का सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियों को कहते हैं क्या? 20 हर्ट्ज से जो है 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियों को कहते हैं क्या? 22 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। 20 हर्ट्ज से जो है 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियों को कहते हैं क्या? तो उसे कहते हैं श्रव्य ध्वनियाँ, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है क्योंकि क्या होता है बताएं? शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है क्योंकि यह स्वल्प आयनित होता है या वाष्पशील नहीं होता है या अति उत्तम विलायक है या अध्रुवीय विलायक है। तो शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है क्योंकि यह स्वल्प आयनित होता है। 23 का आपका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है बताएं सब लोग। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? 24 का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो ये है आपका पुणे में, ठीक है। 24 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए 25 का जवाब देंगे। पेयजल में ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? पेयजल में जो है ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? रोगाणुनाशी के रूप में प्रयोग किया जाता है। 25 का ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, गामा किरणों की अधिकतम साम्यता होती है किसके साथ? बताएं। 26 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गामा किरणों की अधिकतम साम्यता होती है। 26 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। गामा किरणों की अधिकतम साम्यता होती है किसके साथ? तो एक्स किरणों के साथ होती है, ठीक है। तो 26 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संज्ञाहारी के रूप में क्लोरोफार्म का आविष्कार किसने किया था? बताएं सब लोग। संज्ञाहारी के रूप में क्लोरोफार्म का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार किया गया था जेम्स सिम्पसन के द्वारा, ठीक है। 27 का ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को जवाब देंगे सभी लोग। कोई नई अखिल भारतीय सेवा किस प्रकार शुरू की जाती है? कोई नई नई जो है अखिल भारतीय सेवा किस प्रकार शुरू की जाती है? तो संविधान की धारा 312 के अंतर्गत संकल्प पारित करके कोई नई अखिल भारतीय सेवा जो है शुरू की जाती है। तो 28 का सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा दिवस अक्टूबर महीने में नहीं मनाया जाता है? बताएं इसमें से कौन सा दिवस जो है अक्टूबर महीने में नहीं मनाया जा सकता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस आपका नहीं मनाया जा सकता है, मतलब ये 5 जून को मनाया जाता है। तो 29 का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, सबसे पहले जो है उच्च न्यायालय ने किस उच्च न्यायालय ने घोषणा की कि बंद असंवैधानिक है? बताएं सब लोग, सबसे पहले किस उच्च न्यायालय ने घोषणा की कि बंद असंवैधानिक निकाय है? तो वो है आपका केरल। 30 के जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा असम का प्रसिद्ध त्यौहार है? बताएं सब लोग, असम का प्रसिद्ध त्यौहार कौन सा है? मकर संक्रांति हो गया, युगादि हो गया, ओनम हो गया, रोंगाली बिहू हो गया। तो असम का देखिए जो प्रसिद्ध त्यौहार है वो है आपका बिहू, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? बहुत ही नॉर्मल प्रश्न है। न्यूनतम जनसंख्या वाला जो है आपका सिक्किम है, अधिकतम पूछे तो उत्तर प्रदेश आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, वह औषधि कौन सी है जो दुष्चिता को कम करती है और शांति प्रदान करती है? बताएं सब लोग, वह औषधि कौन सी है जो दुष्चिता को कम करती है और शांति प्रदान करती है? 33 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। वह औषधि कौन सी है जो दुष्चिता को कम करती है और शांति प्रदान करती है? तो वो है आपका प्रशांतक। क्या है? प्रशांतक है। 33 का ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कूटक जो है किसमें नहीं पाया जाता है? बताएं सब लोग, कूटक जो है किसमें नहीं पाया जाता है?
कुक्कुट में या बतख में या शुतुरमुर्ग में या मोर में। 34 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कूटक किसमें नहीं पाया जाता है? तो कूटक देखिए कुक्कुट में पाया जाता है, शुतुरमुर्ग में पाया जाता है, मोर में पाया जाता है, बतख में कूटक नहीं पाया जाता है। तो 34 का जितने भी लोग सी जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविकी किससे उत्पन्न होते हैं? बताएं सब लोग, विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविकी किससे उत्पन्न होते हैं? स्ट्रेप्टोमाइसिन या एस्परजिलस या पेनिसिलियम या बैसिलस। 35 का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो पेनिसिलियम से उत्पन्न होते हैं विस्तृत स्पेक्ट्रम। 35 का सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, वह वर्णक जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों को दुष्प्रभाव से बचाता है वह कौन सा है? क्लोरोफिल हो जाएगा या कैरोटोनाइड हो जाएगा या फाइकोसाइनिन या प्लास्टिड। बताएं, वह वर्णक जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है वह कौन सा है? तो वो है आपका फाइकोसाइनिन। 36 का सी जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। और जितने भी लोग अभी भी क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे। चलिए, ग्लाइकोजिन, स्टार्च तथा सेलुलोज किसके बहुलक हैं? बताएं सब लोग, ग्लाइकोजिन, स्टार्च तथा सेलुलोज किसके बहुलक होते हैं? तो ये जो है ग्लूकोज के बहुलक होते हैं। 37 का बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, काली मौत किसे कहते हैं? काली मौत किसे कहते हैं? 38 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। काली मौत किसे कहते हैं? तो प्लेग को कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में रिपीट होता है, तो स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, छपने वाला प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। चलिए, तारे जो हैं पूर्व से पश्चिम में किस कारण ज़्यादा दिखते हैं? तारे पूर्व से पश्चिम किस कारण से ज़्यादा दिखते हैं? क्या कारण है? क्योंकि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व को घूम रही है, इसी वजह से ज़्यादा दिखते हैं। ठीक है, तो 39 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत क्यों नहीं पी सकता है? बताएं सब लोग, चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत क्यों नहीं पी सकता है? क्योंकि चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है। ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, चलिए, कोई कण एक समान गति पर कैसे होना चाहिए? बताएं सब लोग, कोई कण एक समान गति पर कैसे होने चाहिए? तो ये होने चाहिए उसका वेग एक समान हो सकता है। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा रिजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है? बताएं। 42 का राइट आंसर क्या होगा? वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा रिजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है? वह कहलाता है रडार कहलाता है। ठीक है, 42 का ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उस नेटवर्क टोपोलॉजी का नाम क्या है जिसमें प्रत्येक संभावित नोड में द्विदिशी कड़ियां हैं? स्टार हो जाएगा या मेस हो जाएगा या रिंग हो जाएगा या ट्री हो जाएगा। 43 का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो वह है आपका मेस। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, फीफा कप जो है किस खेल से संबंधित है बताएं। 44 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। फीफा कप किस खेल से संबंधित है? 44 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। फीफा कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से, टेनिस से, हॉकी से, बैडमिंटन से।
बताएं सब लोग, फीफा कप का संबंध किससे है? तो फीफा कप का संबंध है फुटबॉल से। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्न में से कौन सा सबसे अधिक वायु प्रदूषित करता है? नाइट्रस ऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड या कार्बन मोनोऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। बताएं सब लोग, इनमें से सबसे अधिक वायु प्रदूषित करता है क्या? तो कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे अधिक जो है वायु प्रदूषित करता है। 45 का बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कंप्यूटर की गति किससे मापी जाती है? कंप्यूटर की गति किससे मापी जाती है? बाइट से, मेगाबाइट से, बिट्स से या किलोबाइट से? 46 का जवाब देंगे सब लोग। कंप्यूटर की गति किससे मापी जाती है? तो बाइट से मापी जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, सीधे छपने वाला प्रश्न है आपके एग्जाम में। चलिए, निम्न में से कौन सा संविधान में पूर्ण वर्णित है? बताएं सब लोग, कौन सा संविधान में पूर्ण वर्णित है? तो इसमें आपका एकल नागरिकता जो है संविधान में पूर्ण वर्णित है। 47 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए 48 का जवाब देंगे। संविधान का वर्णन किसमें निहित है? मौलिक कर्तव्य में, उद्देशिका में या मौलिक अधिकार में या नीति निर्देशक तत्व में? संविधान का वर्णन किसमें निहित है? ये आपका उद्देशिका में निहित है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत का धन संरक्षक कौन होता है? नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक। ऑप्शन और देख सकते हैं, महान्यायवादी या सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या प्रधानमंत्री। 49 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। एक बार फिर से प्रश्न आप लोग पढ़ सकते हैं कि भारत का धन संरक्षक कौन होता है? तो भारत का धन संरक्षक नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक होते हैं। 49 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने प्रदान की थी? बताएं सब लोग, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने प्रदान की थी? महात्मा गांधी ने प्रदान की थी। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके जीके जीएस के टॉप 50 के जीके के क्वेश्चन। इन 50 में से जितने भी आपके क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर बताइएगा। और ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। और भी क्लासेस आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगी। मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much.